दोस्तों आज हम आपको दिखा रहे हैं मान महल घाट स्थेत मान मंदर जो कि अब म्यूजियम में तब्दील कर दे गया है आए दिखाते हैं आपको मान मंदर का मान महल आप सामें दिखने हैं यह बोर्ड लगा हुआ है अंदर शिलापट वांचिंग वेच साला चलेंगे उपर के दर्फ टिकट लेगे टिकट है पच्छेस रुपए और फॉरेनर्स के लिए है टिकट दीन सुरुपए आगे एंट्री होगी और आपको दिखाएंगे अंदर चल है अंदर हा मों कुनको दाटो है खशाथ फॉरे ऑुरर को दिलापर है तैकना आगो कोबी अटेए मे पासली झालता उत्तत आपै टेना दिरुण अधिकट है ट्राफ टॉत scripture खशाइंगे अन। लौ खंधिक द्चक्ट हैं और एंधिर कि अपना अश्वतों हम ऐसे ही ने सकते हैं इंदू अश्वरेट का अश्वान के पाने को जड़ रहे हां के खोड़ का जड़ी किसी ने खोड़ निया तो तबस्की नुहां पिसे तुम सब बोलाओगे प्राइब सुर्य के बंचे जो वो फास से जड़ाता है को अधर सब चिंदे के ना श्वता कुछ बता का नहीं के साथ का तो का को समाचा है विखागी चिंदा एक अश्वान पूट रहा है अपने अपने घायों कि ओच से तुमाचा की इसके वो इताम पहर को सिलाओ दिया कि वो पारिक नहीं पर दो तो आप नहीं पीछें अपनी चगाउमने साथ ही वर्दा गुण भादा नहीं हो जो प्राइब शुर सब्टार बींदार्गी आपर कर्दागी or बुट साथ में को पर कि कैंजा वी अजारियाग, बिपुकमद अачाल. झालो को वी देडि़ देड़ वालागाने गर्णा के खाले खाले के सब्सक्राइब के पिछे पीछ बसा है बनावस। यहां गर्णा के गर्णा भी दिशामून कर उत्तर बाहनी हो जाती है। और अपसर पाठ बदने वाली गर्णा भी आज तक कभी बनावस का रादम नहीं छोगा है। यहां गर्णा पर युहों से बंते समते बदते खालों की छटा वहां रस्तोय गर्ण विर्णत देती है। है लगे गर्णा भी कायां सब्सक्राइब के पुर्वगार। हर्भी दिशामून का ये श्यर तामों मतार। कर दो बंदे आए अभी हागा कर दो अपनुदा मतार। हर्च कर दो बनावस का विर्णत वार। हर्णत वार। पर दुश्ट के बाद आपको दिखा रहे हैं यहां पर शुच तरसाय का है प्रनास के गाटों की सिडियां गलियां अमटास की और बनास की विश्व प्रसिद्ध पाल की दुखाई तो यहां पर खास तरीके से बनास की इतिहास को दरशाया गया है कि बनास की इतिहास क्या था क्या गौर्व था भी बनास का आप यहां आईए जरूर देगी बहुत ही रुचक जानकारी है साहित त्यौक पत्रिकार रहता है बनारस में निर्मत आपको बनास से साड़ियों का उत बादन कैसी होगता है वो दरशाया गया और अच्छी तर दरशाया गया है बनारस से संगीत नक्री की रूप में भी है वो भी दर्शाया आप देख रहे हैं यहां यह पर कौण कौन से संगीत के मात्यंत्र है और यहां के प्रशेदिल अप्टे के किलोलें जो कज़वा में निर्मित होते हैं बागी चीजी अब देख रहे हैं अश्ट्यातु से निर्मित बस्त में मुर्ती और यह दिखरें पीतल और तंबे से बनी होई नकासिदार कमंडर और आगे दिखा रहे हैं आपको यह मिनकारी मोर बग्याग दिखाते हैं इसे जगह पे लिजाशों चलागा अपने चलते हैं बनारस मंदिर तदगाटों की नगरी होने के साथ साथ मिश्टी पाचितम शहरों मिश्टी एक है जिससे यहां पे आस्था और आद्मिक्ता का जुड़ाव एक अलग ही है और आप आगी देखे हैं कि इत्यास को दर्शाता हुआ और हमारे बनारस के लाल बादो शास्त्री जो की दूसरे प्रहमनती रहें प्रितेश के और आगे आप देखें स्वास्तिलाप के लिए आयुरवेद का इस्तमाल किस प्रगार होता था और होता आ रहा है यहां दरशाया गया है यह आयुर्वेद के दवाईयां यहां आप देख रहे हैं बनास के घाटों को जाने के लिए कुछ रोचक तरीके के अपनाया गया है आहां दिखाते हैं यहां का हट्करगा उड्यों को दिखे किस प्रकार से बना जाता है अधासी साड़े को बनाने में जिस उपकरण का समाल होता हुए आपर सामने दिखने ही है और आगे वच्चों पच्छे समझने के लिए बादेन तक किसे समझ सकते हैं यहां पर छूने से बादेन से भी रहा है कि अधान गुर्व जाओं कि अधासी उप्राओस्ती तो चूच वब छिए कर लंगे है तो चलिए दो ले जंते हैं वाकूभ पर के तरफ इदैके यह महल का उपर इस था, अब इन सीडियों के रास्ते से चलेंगे उपर आपको दिखाएंगे कौन कौन से उक्रन यंद्र पहले की जवाने में बनाए गए थे, जिससे समय का आगार होता था, कि कितना बज रहा है, कौन सा दिन है, कौन सी तारीक है, यह दोगो घड़ी है का दीखेए था, कर दोगो, किया दोगारा है, का से चार पैण काकरो दिखाएंगे, आज अगलाऀह, यह दोगारा है, 8 में, 9 में, 10 में, 25 में, 25 में, 35 में, 30 में, तो देखेए दोगे दोस्तों आपको दोगो, है, फज़दी में बहित रहा है, चार बज़ती की, चार बच के दो मेड़ यानि की पूरे के पूरे बाहरा मिनट का अंतर यह गड़ी दिखा रहा है अब ना जाने क्यों करण कुछ और होगा चलिए आपके आगे दिखाते हैं आपको यह कुछ कुछ यंत्र के जो हैं इस से पूरे तरीकी से नहीं लगे इसलिए पता हैं कौन सा यंत्र है कोई बताने वाला भी यह आपे नहीं था अगर आप देगिए घाट किनारे ओपर से घाट करना जाड़ा महली ओपर से इतना मनभावन है कुछ चीजे मेंटेन हो रहे हैं इसलिए नहीं आपको दिखा पाएं आप चलते हैं बाहर और आगे दिखाएंगे आपको कि ये रास्ता कैसे हैं बाहर घाटी दर्फ निकलता है तो अगर आप बनास आएं तो यहां आप जरूरा ये दर्शाशमेश घाट के ठीक बगल में इस्थित है और अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज लाइक और शेयर अवस कीजेगा अगर आप इस चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद दोस्तों